नमस्कार साथियों, DICTATION 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। DICTATION ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। धूमधाम से पिछले सप्ताह प्रधानमंत्री ने रखी नींव अयोध्या में भव्य राम मंदिर की विराम। मीडिया ने उनका हर कदम टीवी पर दिखाया विराम। जैसे क्रिकेट मैच की कमेंट्री की जाती है, वैसे ही हर हिंदी और अंग्रेजी समाचार चैनल ने दिन भर कमेंट्री दी विराम। शुरू से विराम। कुछ ही क्षणों से दिल्ली से निकलेंगे प्रधानमंत्री विराम। अब उड़ान भर चुके हैं विराम। अब उनका विमान लखनऊ हवाई अड्डे पर उतर चुका है विराम। अब चापर में बैठ चुके हैं, अयोध्या पहुंचेंगे आधे घंटे में विराम। फिर जब राम की नगरी के हवाई अड्डे पर उतरे नरेंद्र मोदी, हल्के भगवा रंग का रेशमी धोती कुर्ता पहने, तो उनके काफिले के पीछे दौड़ निकले हमारे बहादुर टीवी पत्रकार और हर मोड़ पर कमेंट्री देते रहे विराम। पैरा। रामलला के सामने जब साष्टांग प्रणाम में दिखे प्रधानमंत्री, तो इसका भी विश्लेषण किया पूरी गंभीरता से टीवी के बड़े-बड़े पत्रकारों ने, ताकि हम दर्शकों को पूरी तरह समझ में आए इस तरह प्रणाम करने की अहमियत विराम। फिर उनके परिक्रमा का विश्लेषण हुआ, आरती का विश्लेषण हुआ और शांत तभी हुई कमेंट्री जब प्रधानमंत्री ने मंदिर के गर्भगृह में पहुंचकर शिला पूजन शुरू किया, खास मेहमानों की उपस्थिति में विराम। पूजा की तस्वीरें दिखाई गई देश भर के टीवी चैनलों पर और पूजा समाप्त होने के बाद प्रधानमंत्री का भाषण भी हमने सुना दूर दराज कस्बों गांवों से लेकर महानगरों तक विराम। पाँच अगस्त की शाम चर्चाएं हुई जिनमें राजनीतिक दलों के प्रवक्ताओं और धर्मगुरुओं ने राम जन्मभूमि आंदोलन का हर पहलू विस्तार से समझाया विराम। पैरा अब उम्मीद कर सकते हैं क्या हम कि प्रधानमंत्री अतीत की समस्याओं को ताक पर रखकर वर्तमान की अति गंभीर समस्याओं की तरफ ध्यान देंगे। ये समस्याएं इतनी गंभीर है और इतनी भिन्न कि शायद भगवान राम भी इनका समाधान ढूंढने में हमारी मदद नहीं कर सकेंगे विराम। अब भी सबसे बड़ी समस्या बनी हुई है यह महामारी विराम। वे दिन गए जब हमने थालियां बजाकर और दिए जलाकर उम्मीद की थी प्रधानमंत्री के कहने पर कि 21 दिन में हम कोरोना को भगा सकते हैं विराम। वे दिन भी गए जब मोदी है तो मुमकिन है वाले लोग सीना तानकर कहा करते थे कि मोदी न होते तो लाशों के ढेर होते सड़कों पर विराम। अब हम जान गए हैं कि बाकी दुनिया की तरह हमको भी समय लगेगा इस महामारी से निपटने में विराम। बल्कि यह भी जान गए हैं कि हम की इस बीमारी के साथ हमको जीना सीखना होगा क्योंकि यह कहीं नहीं जा रही है निकट भविष्य में विराम। पैरा महामारी आई है ऐसे समय जब देश में गंभीर राजनीतिक और आर्थिक समस्याओं का ऊंचा पहाड़ खड़ा हो गया है विराम। पिछले सप्ताह जब प्रधानमंत्री रामलला की पूजा में व्यस्त थे, कश्मीर घाटी में दो दिन का कर्फ्यू लगा दिया गया था ताकि देश के दुश्मन जिहादी आतंकवादी वारदात करके उस तिथि का अपने हिंसक तरीके से जश्न न मनाएं जब अनुच्छेद 370 को हटाया गया था एक वर्ष पहले और कश्मीर के।
दो टुकड़े कर दिए गए थे और उससे राज्य कहलाने का हक भी छीन लिया गया था विराम। यह सब किया गया था अलगाववाद को समाप्त करने के लिए, ताकि शांति के माहौल में कश्मीर घाटी में विकास और तरक्की लाई जा सके विराम। ऐसा होने के आसार भी नहीं दिख रहे दूर तक, बावजूद इसके कि पूरी घाटी में लॉकडाउन रहा है पूरे साल विराम पैरा। लद्दाख ने खुशियां मनाई थी जम्मू कश्मीर से अलग होकर, इसलिए कि पूर्व राज्य के इस प्रांत के साथ वास्तव में एक सौतेले भाई जैसा व्यवहार हुआ करता था विराम। लेकिन अब जब सीमा पर तनाव बना हुआ है तो लद्दाख के अच्छे दिन भी समाप्त हो चुके हैं, इसलिए कि जब तक तनाव रहता है सीमा पर तब तक विकास की कौन बात कर सकता है विराम। वैसे भी कोरोना ने पर्यटकों का आना बिल्कुल बंद कर दिया है और लद्दाख की अर्थव्यवस्था काफ़ी हद तक पर्यटन पर निर्भर थी विराम। इसलिए ऐसा कहना कि मोदी की कश्मीर नीति सफल रही है गलत होगा विराम पैरा। मोदी की आर्थिक समस्याएं और भी ज़्यादा डरावनी हैं विराम। देश भर में मंदी छाई रही है जब से कोरोना आया है मार्च के महीने में विराम। कई छोटे उद्योग बिल्कुल बंद हो गए हैं और बड़ी कंपनियां भी बुरे हाल में हैं क्योंकि उनके दफ्तरों में मुलजिम आ सकते हैं सिर्फ गिने चुने विराम। बेरोजगारी जितनी आज है शायद कभी पहले नहीं हुई होगी विराम। अभी तक भारत सरकार ने जो वादे किए थे बुनियादी ढांचे में लाखों करोड़ों रुपए निवेश करने के, वे भी अभी तक वादे ही हैं विराम। सरकारी राहत लोगों के पास इतनी धीरे आ रही है छोटी किस्तों में कि आम आदमी की जेब में पैसा ही अब नहीं है विराम। सो दुकानें खुल भी अगर गई हैं, ग्राहक इतने थोड़े आ रहे हैं कि खुलने के बाद भी मंदी चल रही है विराम पैरा। ये समस्याएं काफ़ी नहीं तो बारिश ऐसी आई है इस साल कि असम समेत पूर्वोत्तर राज्यों के कई हिस्से डूब गए हैं विराम। यहाँ महाराष्ट्र में इतनी बारिश हुई पिछले हफ्ते कि मुंबई की कई सड़कें नदियां बन गई और रेल सेवाएं ठप हो गई विराम। राम मंदिर का जिस दिन शिलान्यास कर रहे थे प्रधानमंत्री, उस दिन तो इतनी बारिश हुई कि ऐसा लगा जैसे कभी रुकने ही वाली नहीं है विराम। इस लेख को लिखने का मेरा एक ही मकसद है कि अगर प्रधानमंत्री अब इतिहास और अतीत को भूलकर वर्तमान समस्याओं पर अपना पूरा ध्यान नहीं देना शुरू करते हैं तो राम भगवान भी नहीं बचा पाएंगे भारत माता को विराम। बड़ी अच्छी बात है कि अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण शुरू हो गया है, लेकिन और भी समस्याएं हैं देश में बहुत सारी विराम। धन्यवाद साथियों।